हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं bullet Guru, मैं जितेंद्र और आज हमारे पास है BS6 का बैंड पाइप। दोस्तों आपको मालूम होगा रिसेंटली मैंने BS6 का bend pipe change किया था एंड उसका अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आई बटन वीडियो आ रहा होगा, वो आप जरूर देखिएगा। दोस्तों कुछ प्रॉब्लम है BS6 के बैंड पाइप में, वो आज डिस्कस करने वाले हैं। कुछ डिटेल्स भी हैं इस BS6 bend pipe के ऊपर जो आपको जानना जरूरी है। अगर आपका स्टैंडर्ड है, इलेक्ट्रा है, बुलेट 350X जो मॉडल्स हैं वो है, या फिर क्लासिक भी है ना, तो ये डिटेल आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है, जरूर जानिएगा। एंड जो प्रॉब्लम है वो तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर कुछ हम सोल्यूशन के बारे में बात करने वाले हैं, तो मेक श्योर इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। चलिए जानते हैं। तो दोस्तों बिफोर स्टार्टिंग अगर मैं चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसी जो वीडियोस आपके टाइम टाइम आ सके, नोटिफिकेशन में जरूर दबाएं ताकि इसका अपडेट भी आपको जल्दी से मिल सके। तो दोस्तों पहले स्टार्ट करते हैं इसकी कुछ डिटेलिंग्स के बारे में। तो डिटेलिंग्स आपको मालूम है कि BS6 से बैंड पाइप जो है उसमें जो फिल्टर आ रहा है ना, कैटालिटिक कन्वर्टर आ रहा है, वो इस एरिया में आ रहा है। पहले जो था आपको BS3 और BS4 में देखने को मिलता था, वो इस एरिया में देखने को मिलता था। एंड वो बताऊंगा क्यों अभी चेंजेस वेंजेस क्यों है वो भी दिखाता हूँ आपको। एंड आपको मालूम है कि दोस्तों ये फिल्टर देना इंपॉर्टेंट है आजकल, अब सभी आपको बाइक्स में मिलेंगी मिलेंगी क्योंकि ऑब्वियसली आपको मालूम है कि जो गैसेस निकलती हैं, ठीक है, इंजन में जैसे जो बर्न गैसेस निकलती हैं उसके अंदर टॉक्सिक गैसेस होती हैं, उसको ये जो फिल्टर है वो फिल्टर करके बाहर निकालता है, जिससे कि हार्मफुल गैसेस जो होती हैं वो एनवायरनमेंट में ना फैलें। और ये सभी कंपनीज को फॉलो करना पड़ता है, इसलिए royal enfield ने भी इस इस नॉर्म को फॉलो किया हुआ है। एंड इसकी वजह से जो साउंड है ना, FI की वजह से और इस फिल्टर्स की वजह से साउंड जो है वो थोड़ा चेंज हो गया है। बाकी आपको मालूम है कि मैंने BS6 bend pipe change कर वीडियो बनाई थी। तो दोस्तों इस फिल्टर को लगाने की वजह से यहाँ पे ना थोड़ा royal enfield की मेरे को R&D की मिस्टेक लग रही है, because इस एरिया में जब फिल्टर लगा दिया है ना तो उसकी वजह से ये जो एरिया है यहाँ पे हीट बहुत ज़्यादा क्रिएट होता है। एंड इसका कलर बैंड पाइप चेंज ना ये बहुत बड़ा इशू हो गया है। ये आपको क्रोम में तो उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा, क्रोम में तो हल्का येलोइश हो जाता है या तो ट्रैवलेंट कलर हो जाता है, जो वो बोलते हैं ना मल्टीपल कलर्स आ जाते हैं यहाँ पर, वैसा कलर हो जाता है। मगर ब्लैक में जो पेंट होता है ना वो पिल ऑफ होने के चांसेस होते हैं, पिल ऑफ दिखता है और अच्छा नहीं लगता। नई गाड़ी होती है, नई बाइक होती है आपकी, और आप फर्स्ट सर्विस तक जब जाते हैं तो ये जो एरिया होता है ना वहाँ से जो है पेंट जो है डल होने लग जाता है और फिर कई जगह पिल ऑफ होने लग जाते हैं। ये जो ऑक्सीजन सेंसर वाला एरिया है, इस एरिया की बात कर रहा हूँ मैं। एंड ये प्रॉब्लम मैक्सिमम अभी सभी बाइक्स में आ रहा है, क्योंकि क्या होता है कि इस एरिया में जो प्रेशर होता है ना वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, जिसको बोलते हैं बैक प्रेशर, कि फिल्टर से टकरा के जो अनबर्न्ड गैस भी होता है ना वो वापस इंजन के अंदर जाता है, ठीक है, एग्जॉस्ट पाइप से ही, एंड वहाँ एक प्रेशर क्रिएट करता है। इसकी वजह से इस एरिया में हीट बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा हीट होता है। एंड कई बार आपको ऑक्सीजन सेंसर फेल होने के चांसेस भी यहाँ पर हो जाते हैं, क्योंकि हीट बहुत ही ज़्यादा ह्यूज क्रिएट करता है जब आप लॉन्ग राइड कर रहे होते हैं। तो तो दोस्तों आपने देख लिया प्रॉब्लम जो है आपको फेस करने मिलेगी अगर आपके पास BS6 bike है तो। दोस्तों ये जो है ना यहाँ पे अगेन मैंने जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा कि royal enfield की R&D की मिस्टेक है, अगर उन्होंने थोड़ा राइड करके देखा होता बाइक को तो ये प्रॉब्लम उनको भी फेस करने को मिलती। अगर ये जो एरिया है सेम अगर बॉटम साइड पे होता तो जो हीट है ना वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता, लॉन्ग में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता, एंड बैंड पाइप का जो वो जो एक जगह पे सिर्फ पर्टिकुलर जगह पे जो हीट हो रहा है ना वो प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलती। अगर बात करें इसके सोल्यूशन की, सोल्यूशन की तो दोस्तों थोड़ा इसमें अफसोस होने वाली बात है बिकॉज आप इसको तो चेंज नहीं कर पाएंगे, तो आपको बैंड पाइप ही चेंज करना पड़ेगा तभी ये हो पाएगा। और बैंड पाइप चेंज करते हैं तो वारंटी की प्रॉब्लम आ जाती है। तो सोल्यूशन जो है ना वो ऑलमोस्ट ना के बराबर जैसा ही है, ठीक है। या तो आप बैंड पाइप चेंज करो या तो फिर आप जो स्टॉक यूज़ कर रहे हो, जो पिल ऑफ का प्रॉब्लम, जो पेंट का प्रॉब्लम जो ब्लैक में भी देखने को मिल रहा है, या फिर वो जो कलर चेंज का प्रॉब्लम है, उसी को राइड करिए। तो मेरा कहना यही रहेगा कि थोड़ा सा अगर royal enfield अगर अगर इस फ्यूचर में अगर इसकी जो ये जो कैटलिक कन्वर्टर है ना, इसके एरिया अगर चेंज करके देखे या फिर इसको लॉन्ग कर दे ताकि हीट जो है ना इस एरिया में ज़्यादा ना आए एंड वो जो प्रॉब्लम फेस करने मिल रही है राइडर्स को वो प्रॉब्लम ना आए, तो ज़्यादा बेटर होगा। तो आई होप दोस्तों आपको जो इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा कि अगर जो आपको जो कलर जो बैंड पाइप का कलर चेंज हो रहा है तो किसके वजह से हो रहा है, बिकॉज ये जो ये जो कैटलिक कन्वर्टर जो इस एरिया में लगाया हुआ ना, ये है इसका बहुत बड़ा प्रॉब्लम। क्योंकि इस एरिया में ये जो आपने शील्ड देखना ना, ये शील्ड है, ठीक है। ये शील्ड लगाने का रीज़न ये है कि ये एरिया बहुत ज़्यादा गर्म होता है, इसमें अगर हल्का सा भी हाथ टच हो जाए ना तो विद इन अ सेकेंड के अंदर में आपका हाथ जल जाएगा, ऐसा हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ वीडियो को मैं थोड़ा एंड करता हूँ एंड अगर कोई इसका अगर आपका जुगाड़ निकला या फिर कोई इसका सोल्यूशन निकला तो जरूर मैं आपको जल्दी बताऊंगा, अगर कोई सही सा सोल्यूशन निकला तो। एंड royal enfield से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि उसके लिए कोई सोल्यूशन निकाले एंड जो राइडर्स को प्रॉब्लम हो रही है, पेंट की प्रॉब्लम हो रही है, वो प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों यहाँ वीडियो को एंड करते हैं, ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए bullet Guru. ऐसी बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे। बाय।